नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
जनजातीय और क्षेत्रीय भाषा की पढ़ाई के लिए सर्वेक्षण। झारखंड के प्राथमिक स्कूलों में जनजातीय व क्षेत्रीय भाषा की पढ़ाई शुरू होगी। इसके लिए सभी स्कूलों का सर्वेक्षण कराया जा रहा है। स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग ने सभी जिलों से 15 जून तक स्कूलवार रिपोर्ट मांगी है। स्कूलों को नौ जनजातीय भाषा और छह क्षेत्रीय भाषाओं से संबंधित रिपोर्ट देनी है। स्कूल में किस भाषा को कितने बच्चे बोलने वाले हैं, इसका आंकड़ा देना होगा। बता दें, राज्य के 24 जिलों में जनजातीय भाषा संथाली हो, खड़िया, कुड़ुक, मुंडारी, मालतो, बिरहोरी, भूमिज, असुर और क्षेत्रीय भाषा बंगला, उड़िया, पंचपरगनिया, खोरठा, कुरमाली व नागपुरी का अधिकाधिक प्रयोग होता है। सर्वेक्षण के आधार पर चिन्हित स्कूलों में जनजातीय व क्षेत्रीय भाषा के प्रोत्साहन के लिए चयनित मास्टर की ओर से अपने अपने निर्धारित विद्यालयों में बच्चों के भाषाई ज्ञान और भाषा संवर्धन के लिए कार्य किया जाएगा। नरेंद्र मोदी पीएम पद के अंतिम दौरे में झारखंड आ रहे जेएमएम। झामुमो के महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा है कि 19 मई को जमशेदपुर लोकसभा क्षेत्र में भाजपा के स्टार प्रचारक और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मयूर भंडार आ रहे हैं। उन्होंने कहा है कि प्रधानमंत्री जी आप 2014 में पहली बार इस देश में प्रधानमंत्री बने और अब 10 वर्ष बीत जाने के बाद प्रधानमंत्री पद के अंतिम दौरे में झारखंड आ रहे हैं। उन्होंने कहा है कि जहां पीएम जा रहे हैं वहां देश की सबसे बड़ी ताम्र संपदा है। वहां पर देश की प्रतिष्ठित हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड स्थित है, जो मयूर भंडार में ही है। हिंदुस्तान कॉपर का राखा तांबा खान, सुरदा तांबा खान, मूसाबनी तांबा खान से हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड चलता है, पर केंद्र सरकार की नीतियों के कारण ये बंद हो गई है। हजारों श्रमिक और उनके परिवार दाने दाने को मोहताज हैं, पर यहाँ के सांसद भी बार बार झूठ बोलते रहे हैं कि उत्पादन शुरू कराएंगे, पर आज तक चालू नहीं हुआ है। पीएम मोदी की घाटशिला में चुनावी सभा आज। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी घाटशिला के मयूर भंडार में रविवार को एक चुनावी सभा को संबोधित करेंगे। सुबह ग्यारह बजे उनका हेलीकॉप्टर गोल्फ क्लब मैदान मयूर भंडार में उतरेगा। यहां से कुछ दूरी पर स्थित सभा स्थल पर पहुंचेंगे और चुनावी सभा को संबोधित करेंगे। भाजपा जिला कमेटी सभा को सफल बनाने के लिए शनिवार जुटी रही। भाजपा ने दावा किया है कि सभा में एक लाख से अधिक लोग शामिल होंगे। बता दें, पिछले दो दिनों से एयरफोर्स का हेलीकॉप्टर गोल्फ मैदान में ट्रायल कर रहा है। शनिवार को हेलीकॉप्टर से हवाई सर्वेक्षण किया गया। ताम्र प्रतिभा मंच मैदान में भव्य मंच और पंडाल बनाया गया है। मयूर भंडार शनिवार से ही पुलिस छावनी में तब्दील हो गया है। झारखंड में फिर बदलेगा मौसम। झारखंड में एक बार फिर से मौसम का मिजाज बदलेगा। मौसम विभाग के अनुसार राज्य के पूर्वी, दक्षिणी एवं निकटवर्ती मध्य भागों में कुछ स्थानों पर इक्कीस मई को गर्जन के साथ हल्की बारिश होने की संभावना है। इसका असर पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, सरायकेला, खरसावां, सिमडेगा, साहेबगंज, गोड्डा, पाकुड़, दुमका, देवघर, जामताड़ा, धनबाद, बोकारो, कोडरमा, हजारीबाग, गिरिडीह, रामगढ़, लोहरदगा, रांची, गुमला, खूंटी जिले में देखने को मिलेगा।
वहीं 21 मई को कहीं कहीं गर्जन के साथ तेज हवा चलने और वज्रपात की आशंका है। इस दौरान हवा की गति 40 से 50 किलोमीटर प्रति घंटा हो सकती है। वहीं 23 और 24 मई को राज्य में कहीं कहीं हल्की बारिश होने की उम्मीद है। मौसम विभाग के अनुसार राज्य के उत्तर पूर्वी, दक्षिणी और निकटवर्ती मध्य भागों में 19 और 20 मई को कहीं कहीं गर्जन के साथ तेज हवा चलने और वज्रपात की आशंका जताई गई है। गरीबों के पैसे लूटने वाले को जेल, बाबूलाल मरांडी। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि ईडी ने बालू, कोयला, पत्थर, जमीन, गरीबों का अनाज बेचकर एवं मनरेगा समेत अन्य योजनाओं में कमीशन लेकर अवैध तरीके से इकट्ठा किए रुपए को ही पकड़ा है। इसी मामले में आज राज्य की सत्ता से जुड़े कई लोग जेल में हैं। इसी लोकसभा क्षेत्र के बरहेट विधायक व पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन अभी जेल में हैं। पाकुड़ विधायक व पूर्व मंत्री आलमगीर आलम भी जेल में हैं। मरांडी शनिवार को बरहेट के नौगछिया फुटबॉल मैदान में बरहेट विधानसभा बूथ स्तरीय कार्यकर्ता सम्मेलन को संबोधित कर रहे थे। मरांडी ने कहा है कि सवाल उठता है कि ये लोग क्यों जेल गए, असल में इन लोगों ने गरीबों का पैसा लूटने का काम किया है। उन्होंने कहा है कि आदिवासियों को अगर किसी ने मान सम्मान दिया है तो वे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं। सीबीएसई बोर्ड दसवीं बारहवीं कॉपी पुनर्मूल्यांकन के लिए आवेदन शुरू। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड सीबीएसई दसवीं और बारहवीं बोर्ड परीक्षा परिणाम आने के बाद बोर्ड ने उत्तर पुस्तिका के वेरिफिकेशन, पुनर्मूल्यांकन और उत्तर पुस्तिका की फोटोकॉपी प्राप्त करने की प्रक्रिया शुरू कर दी है। बोर्ड परीक्षा परिणाम में अपने अंक से नाखुश या उत्तर पुस्तिका प्राप्त करने के इच्छुक विद्यार्थी इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। बोर्ड ने स्कूलों को वैसे विद्यार्थियों को सूचित करते हुए सुविधा का लाभ दिलाने का निर्देश दिया है। बारहवीं कक्षा के विद्यार्थी 21 मई तक अंक के वेरिफिकेशन के लिए आवेदन कर सकेंगे, जबकि दसवीं के छात्र 20 से 24 मई के बीच आवेदन कर सकते हैं। रांची रेलवे स्टेशन से चोरी हुए बच्चा बरामद। रांची रेलवे स्टेशन से चोरी हुआ बच्चा उड़ीसा के कटक से बरामद हुआ है। 12 मई की सुबह रांची रेलवे स्टेशन से बच्चा चोरों ने 9 महीने के शुभम कुमार को ले भागा था। इसी मामले में रांची पुलिस की टीम ने कार्रवाई करते हुए राधा साहू, अमित पाल, टिक्की, नुरदत जहां और सुहाना बेगम को गिरफ्तार किया है। बता दें, ये लोग सभी उड़ीसा के कटक और पुरी जिले के रहने वाले हैं। गिरफ्तार आरोपियों ने ही स्वीकार किया है कि नुदरत जहां ने कहा, महिला राधा साहू, अमित सनातन पाल और टिक्की ने मिलकर बच्चे की चोरी पैसे के लालच में किया था और बच्चे को अंठावन हजार रुपये में बेच दिया था। झारखंड में पॉलिटिकल जिहाद प्रतुल शाहदेव। भाजपा के प्रदेश प्रवक्ता प्रतुल शाहदेव ने शनिवार को मीडिया से बातचीत में सत्तारूढ़ गठबंधन पर पॉलिटिकल जिहाद को बढ़ावा देने का आरोप लगाया है। मुस्लिम समुदाय के एक तबके के द्वारा भोली भाली आदिवासी लड़की को प्रेम जाल में फंसाकर विवाह किया जाता है।
बाद में आदिवासियों के लिए आरक्षित मुखिया, जिला परिषद, पंचायत, सरपंच की सीटों पर उन्हें लड़ाकर सत्ता पर काबिज होने का पॉलिटिकल जिहाद होता है। इसके बाद से इस आदिवासी महिला की भूमिका को कम कर दिया जाता है और सारा कामकाज उसके मुस्लिम पति देख रेख में लगे रहते हैं। प्रतुल ने कहा है कि पाकुड़ जिले में ऐसे कई दर्जन उदाहरण हैं जिस पर इन मुस्लिम कट्टरपंथियों ने अपनी आदिवासी पत्नियों को चुनाव जिताकर सत्ता में काबिज होने का षड्यंत्र रचा है। इनमें से कुछ ने तो इन भोली भाली आदिवासी बेटियों को फंसाकर दूसरी और तीसरी पत्नी के रूप में रखा है। इरफान ने हेमंत को बताया राम तो बाबूलाल ने किया पलटवार। कांग्रेस विधायक डॉक्टर इरफान अंसारी ने अपने बयान को लेकर एक बार फिर से सुर्खियों में हैं। उन्होंने सोशल मीडिया एक्स पर झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के जेल जाने पर और उनकी पत्नी कल्पना सोरेन को लेकर लिखा है कि नकली राम भक्तों ने मेरे असली राम को जेल में बंद कर दिया है। मेरी भाभी सीता माँ दुर्गा का अवतार बीजेपी को चलाकर भस्म कर देगी। साथ में उनका हनुमान कदम से कदम मिलाकर रावण की लंका को जलाकर राख कर देगा। इरफान ने आगे लोगों से अपील करते हुए कहा है कि सीता माँ के एक एक आंसू का बदला ले और राम जी को सही सलामत वापस लाने में मेरी मदद करे। इरफान के ट्वीट पर बाबूलाल मरांडी ने पलटवार करते हुए कहा है कि बेशर्मी की भी हद होती है। इरफान जी, आप दूध पीता बच्चा नहीं है। ठीक चुनाव के वक्त आपने ऐसे घटिया उन्मादी वक्तव्य से किसी की धार्मिक भावना को ठेस पहुंचाने का काम आप क्यों कर रहे हैं? बिल्ली के भाग्य से छीका टूटा ये तो समझ में आ रहा है। मंत्री पद पाने की लालच में आप किसी के तलवे चटिए, कुछ भी करिए, लेकिन किसी दूसरे की धार्मिक भावना को ठेस पहुंचाने का खतरनाक खेल मत खेलिए। आलमगीर आलम पर कसा जा रहा शिकंजा। साहेबगंज में 1250 करोड़ के अवैध पत्थर खनन मामले में भी ईडी के अधिकारियों की टीम अब मंत्री आलमगीर आलम की भूमिका तलाश रही है। पूरा मामला बरहड़वा टोल प्लाजा टेंडर विवाद केस से जुड़ा हुआ है। इसी केस के अनुसंधान के क्रम में ईडी ने साहेबगंज में 1250 करोड़ के अवैध पत्थर खनन मामला का खुलासा किया था। बता दें, बरहड़वा में टोल प्लाजा टेंडर विवाद में मारपीट का मामला 22 जून 2020 का है, जिसमें मंत्री आलमगीर आलम, तत्कालीन मुख्यमंत्री के बरहेट विधानसभा क्षेत्र के विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा व अन्य के विरुद्ध प्राथमिकी दर्ज की गई थी। धन्यवाद।